इस कोविड के समय में हम लोगों को बहुत ही अच्छे से अपना ध्यान रखना है और बदलते मौसम में भी हम लोगों को बहुत अच्छे से अपना ध्यान रखना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आप लोग ज़रूर अपना ध्यान रखो, क्योंकि अभी बदलते मौसम में भी छींक और खांसी होने की संभावना रहती है। जो बहुत ज़्यादा खांसी होती है, सूखी खांसी खांसी वो बहुत ज़्यादा होने पर छाती में दर्द करने लगता है और उस, वो जल्दी से जाता ही नहीं है और डर बना रहता है कि कहीं हमें कोविड तो नहीं हो गया। तो चलिए, मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा ही घरेलू नुस्खा जो कितनी भी पुरानी खांसी हो और सूखी खांसी हो उसे ये दूर कर देगा। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हम लोगों को क्या-क्या चाहिए वो मैं बता देती हूँ। यहाँ पे ये है पीपर, मैं इंग्लिश में इसका नाम लिख दूँगी। ये है पीपर जो खांसी में बहुत ही अच्छा होता है और जितनी कितनी भी पुरानी अगर खांसी हो तो वो सब दूर करता है। और ये है लौंग, लौंग भी हमारे सूखी खांसी को ठीक करता है। और काली मिर्च जो आ, मसाला में यूज किया जाता है वो है काली मिर्च, जो गले में जो खराश वगैरह होती है या गले में जो सूखी खांसी अटक जाती है या कफ अटक जाता है उन सबको ये दूर करता है। तो ये तीनों चीज़ बहुत ही अच्छा है गला, गला के लिए और सूखी खांसी के लिए। और इसमें मैं डाली हूँ हल्दी जो एंटीसेप्टिक होता है और गले के खराश या टॉन्सिल वगैरह में बहुत अच्छा काम करता है। उसके बाद गले में अच्छा सा काम करने वाला सेंधा नमक है और उसमें मधु, शहद, इन सारे चीज़ों को मैं रख ली हूँ। और उसके बाद ये काली मिर्च और लौंग, पीपर, इन तीनों चीज़ों को अच्छे से इसमें डाल के और इसे क्या करना है कि 10 मिनट तक लो मीडियम फ्लेम में 10 मिनट तक इसे भूनना है। मैं इसे देखिए यहाँ पे भून के आ गई हूँ। भूनने के बाद ये लौंग जो है थोड़ा सा सफ़ेद और ये सारा चीज़ एकदम थोड़ा सा कालापन आ जाता है, जिससे कि आपको लगेगा, आपको पता चल जाएगा कि ये भून चुका है। तो इसे थोड़ा देर ठंडा होने दीजिए और ठंडा होने के बाद इसे क्या करना है, कूट लेना है। कूटने के कूट लीजिए इसे ओखली में, जो आपके घर में मसाला कूटने वाली जो मूसल होती है घर में छोटा सा लोग रखते हैं, उसमें आप कूट लीजिए, या अगर आप ज़्यादा बना रहे हों तो आप मिक्सी में भी इसे ग्राइंड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे हाथ से ही इसे कूट लेती हूँ।
इसे जो गर्म है और थोड़ा ठंडा होने के बाद ये बहुत अच्छा सा पाउडर बनके तैयार हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पाउडर बनके रेडी हो गया है। देखिए कितना अच्छा सा पाउडर बना है और बहुत ही अच्छा है ये घरेलू नुस्खा। अगर आप लोग चाहें तो ज़रूर इसे करना, क्योंकि आप एक बार देखना करके बहुत अच्छा, जित कितनी भी पुरानी खांसी हो या चाहे आपके गले में खराश हो, बदलते मौसम के समय में आपका जल्दी से जा ही नहीं रहा खांसी, तो ये आप एक बार से दो बार करो, देखना आपको ज़रूर राहत मिलेगा। और हल्दी हल्दी भी आपको इसमें मैं मैं मिलाई हूँ थोड़ा थोड़ा, जैसे दो एक पूरा फुल चम्मच जो इसका मसाला है पीपर और लौंग और काली मिर्च का, तो उसमें आधा चम्मच हल्दी डालना है और आधा ही चम्मच नमक भी डालना है। उसके बाद दो चम्मच मधु लेना है। दो चम्मच मधु में मैं इसे हाफ से थोड़ा ज़्यादा, बहुत ज़्यादा नहीं डालूँगी, हाफ चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा, यानी कि वन फोर्थ मैं इसमें डाली डाली हूँ। और इसमें थोड़ा सा मधु की कमी है तो इसमें मैं थोड़ा सा मधु और फिर ऊपर से मिलाऊँगी। इसी तरीके से आपको क्वांटिटी तैयार करना है और उसके बाद इसमें डा सब सारे चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। और फ्रेंड्स, अगर आपके पास अदरक हो तो इसमें आप अदरक का रस भी मिला लेना, जिससे कि और भी अच्छा फ़ायदा करे, क्योंकि अदरक हमारे इस गले के लिए रामबाण होता है। ये जितने भी चीज़ मैं इसमें डाली हूँ वो गले के लिए बहुत अच्छा है। आप सुबह और शाम दोनों टाइम इसे सूखी खांसी में लीजिए। कितनी भी पुरानी खांसी हो या आपको लगातार खांसी आ रही हो, उन सबसे ये छुटकारा दिलाएगा। और देखिएगा कुछ ही दिनों में आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। मैं आप लोगों के साथ दो तीन रेमेडी शेयर करूँगी, बहुत ही अच्छा रेमेडी है। तो चलिए, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर।